हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। तो पहले लिखते हैं हम लिखाई। लिखाई में हम लेंगे व्यंजन श, स, ह, ज्ञ। आओ लिखना शुरू करें। श, सीधी लाइन लेंगे बेटा, आधे से ज़्यादा कर्व लेंगे, छोड़ेंगे। श, स, ये बेटा व्यंजन हम जोड़कर लिखेंगे। स, ह, अक्ष, त्र। व्यंजन है हमारे। फिर से देखिए, श, स, ह, अक्ष, त्र। इसी प्रकार से आपने हर शब्द को बनावट देनी है, सुंदर लिखना है, बोल कर लिखना है, आपको मात्रा की पहचान करनी है। तो आगे आपने बेटा ये दो लाइनें छोड़ के इसी प्रकार से दोबारा आपने इसी प्रकार से इसको सुंदर सा लिखना है। आगे हम लेते बेटा मात्रा अह की। मात्रा अह की जो हम शब्द लिखेंगे उसके अंदर हम मात्रा अह का प्रयोग करेंगे। अह, जिसके बाद में ह की आवाज़ आती है, तो अह, इसकी ये मात्रा ये दो बिंदी होती हैं जो हम इसके पीछे लगाते हैं। हम लिखते हैं पुनः। पुनः प बनाएंगे बेटा, प, प के साथ उ की मात्रा, पु, पुन, पुनः। जहाँ पे हा की आवाज़ आई यहाँ पे हमने इसके साथ दो बिंदी लगा दी। ठीक है, अब लिखते हैं हम बेटा प्रायः। प्रायः, प्राय, पहले के प्रा, प्रायः, ये प्राय लिखा बेटा, हमने लिखा प्रायः, तो इसके पीछे हमने दो बिंदी लगाई। आगे हम लिखते हैं बेटा अंतः। अंतः, आ बनाएंगे, पीछे जाएंगे, आधन, अंतः।
आप भी बेटा इसी प्रकार से बोल बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए, मात्रा की दोहराई कीजिए कि आपको ह की आवाज़ कैसी आ रही है, कहाँ आ रही है, और हमने उसी के आगे ही हमने इसकी दो बिंदी लगानी है। अब आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के आपने इसकी दोहराई करनी है, सुंदर लिखना है, बोल कर लिखना है। अब जैसे हम लिखते हैं बेटा दुहा, दुहा, दुखा लिखते हैं, दुखा। हाँ जी, दु, पहले हम लिखेंगे दु, द, दुह, ये दो बिंदी आगे बेटा, ख, ठीक है बेटा। आगे हम लिखते हैं शनै, शनह, शनह, श बनाएंगे बेटा, शन, ए की मा, दो मात्राएं, शनह, शनह। एक शब्द हम और लेते हैं बेटा, बुआह, बुआह, भू, भ बनाएंगे बेटा, भू, वाह, वाह डालेंगे, वाह, भुआ ह, ठीक है बेटा, बुआह। अब आपने बेटा इसी प्रकार से एक ही लाइन छोड़ के आपने इसकी दोहराई करनी है। और आगे बेटा हम एक शब्द लेते हैं, वो शब्द लेते हैं बेटा हम निह, क्या बोलते हैं, निहा सहाय, निहा सहाय। पहले बना नी। अब देखो जैसे हमने बोला ऐसे ही हमने मात्रा लगानी है। नि, निहा आ गया ना, निहा, हा की बिंदी आगे बेटा दो, निहा सहाय, स हा य। अब आपने इसी प्रकार से बोल बोल के लिखना है, इसकी दोहराई करनी है, आपने मात्रा की पहचान करनी है कि शब्द का कैसी मात्रा आएगी और हमने कहाँ मात्रा लगानी है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।